नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti I A S channel की इस नई वीडियो में। आपको याद होगा कि जल्द ही दुबई में कोप अट्ठाईस का आयोजन होने वाला है, जिस दौरान दुनिया भर में क्लाइमेट एक्शंस को लेकर चर्चा की जाएगी, जलवायु परिवर्तन को लेकर चर्चा की जाएगी। अब ऐसे में हाल ही में एक रिपोर्ट सामने आई है, जो रिपोर्ट दुनिया भर में कार्बन डाइऑक्साइड के रिमूवल को लेकर बात करती है कि रिमूवल का मतलब क्या है और किस किस तरह के मेथड का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज इस वीडियो में हम उन्हीं तमाम मेथड्स पर बात करने की कोशिश करेंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज़ यानी कि खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल यानी कि सी डी आर की बात करेंगे और इसके जो तमाम मेथड्स हैं उन मेथड्स को भी समझने की कोशिश करेंगे। इसके बाद हम अंत में एक आगे की राह पर भी बात करेंगे कि किस तरह के काम किए जा सकते हैं और फिर एक सवाल पर भी चर्चा होगी। सवाल जो है वो मेंस का है और आप ढाई सौ शब्दों में सवाल के जवाब को लिख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप इस पूरे विषय को किसी जी एस पेपर से जोड़ना चाहते हैं तो आप इसे जी एस पेपर थ्री से जोड़ सकते हैं। ये जैव विविधता और पर्यावरण जैसे दो जो सेगमेंट हैं उन दोनों सेगमेंट से ये टॉपिक आपको जुड़ता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो ये आज का टॉपिक हुआ। अब हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड का ऑक्साइड के रिमूवल का क्या मतलब है और रिमूवल के साथ साथ हमारे पास कौन कौन से मेथड मौजूद हैं। तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड के रिमूवल की बात करें, सी डी आर की बात करें, तो सी डी आर का मतलब होता है कि मानवीय गतिविधियों के माध्यम से जानबूझकर जब हम अपने वायुमंडल से, हमारा जो एनवायरनमेंट है वहां से जब हम सी ओ टू को हटाते हैं तो उसको कहा जाता है सी डी आर यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल। और ये जो रिमूवल है ये मुख्य तौर पर अलग अलग टेक्नोलॉजीज के माध्यम से किया जाता है, प्रौद्योगिकी के माध्यम से किया जाता है, अलग अलग प्रैक्टिसेस अपनाई जाती हैं, अलग अलग दृष्टिकोण अपनाए जाते हैं, पर्सपेक्टिव अपनाया जाता है। तो इसका इस्तेमाल करते हुए जब हम जानबूझकर डेलिबरेटली हमारे वायुमंडल से, हमारे एनवायरनमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करने की कोशिश करते हैं तो इस प्रोसेस को सी डी आर यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल कहा जाता है। अब इसकी बहुत सारे मेथड्स मौजूद हैं जिन मेथड्स का इस्तेमाल करते हुए हमारे आसपास से, हमारे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव किया जा सकता है। तो अलग अलग मेथड्स की बात करते हैं। इसमें से जो सबसे पहला और जो सबसे बेहतर इंस्ट्रूमेंट है वो है एफॉरेस्टेशन या फिर रिफॉरेस्टेशन, यानी कि वृक्षारोपण या फिर पुनर् पुनर्वृक्षारोपण। तो इसमें होता क्या है कि इसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने की कोशिश करते हैं।
यानी कि जो जगह खाली पड़ी हुई है, जहां पर बहुत ज़्यादा उत्पादन नहीं होता है, जो डिग्रेडेड भूमि है, उस भूमि को हम जंगलों में परिवर्तित करने की कोशिश करते हैं। वहां पर ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाए जाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाए जाते हैं और इसका परिणाम ये रहता है कि इसकी वजह से जो अतिरिक्त भूमि पर जब हम पौधे लगाते हैं तो वहां पर जो पौधे हैं वो सी ओ टू पौधे जो है वो सी ओ टू को कैप्चर करते हैं और मिट्टी में एकत्र कर देते हैं। तो यहाँ पर लंबे समय तक हम जो सी ओ टू है, जो कार्बन डाइऑक्साइड है, उसे सॉइल में दबा कर रख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है स्थान का चयन, यानी कि पेड़ लगाए कहाँ जाएंगे वो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम किसी गलत जगह का चयन कर लेते हैं तो वहां पर आपको लैंड कंपटीशन देखने को मिलेगा। क्योंकि होगा क्या कि उसका अगर आप किसी, मान लीजिए आप किसी ऐसी जगह का चयन करते हैं जहां पर कृषि बहुत अच्छी होती थी, तो अगर आप वहां पर पेड़ लगाने की कोशिश करते हैं तो कुछ समय बाद उस उन पेड़ों को वापस हटा दिया जाएगा कृषि के लिए, क्योंकि कृषि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वजह से भूमि का चयन सबसे इंपॉर्टेंट है ताकि लैंड कंपटीशन को कम किया जा सके। और अगर आप I P C C यानी कि inter inter governmental panel on climate change इसकी रिपोर्ट को देखेंगे तो इसकी रिपोर्ट बताती है कि ये वाला जो मेथड है, पेड़ लगाने का जो मेथड है सी डी आर का, वो सबसे सस्ता मेथड है, सबसे कम पैसे लगते हैं उसमें, और उसमें तकरीबन एक टन सी ओ टू को कैप्चर करने में आपको दो सौ चालीस डॉलर का खर्च आता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज हमने यहाँ पर देखी, मेथड देखा वृक्षारोपण। अब आगे बढ़ते हैं, हमारा जो अगला मेथड है वो है बायोचर। क्या होता है इस मेथड में? तो इस मेथड में सबसे पहले एक विधि इस्तेमाल की जाती है जिसका नाम है पायरोलिसिस। इस विधि में क्या होता है कि इसमें हम जो जैविक कचरा है, जो बायोमास है, उसको ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में हम नियंत्रित तरीके से जलाने की कोशिश करते हैं। उसको बहुत ज़्यादा हीट दी जाती है और इस हीट का परिणाम ये रहता है कि इससे एक पदार्थ पैदा होता है जो कि चारकोल जैसा दिखता है और इसी पदार्थ में आपका सी ओ टू मौजूद होता है। इस पदार्थ को आप बायोचर कहते हैं। तो कार्बन को सुरक्षित तरीके से संग्रहित करने का सबसे बेहतर तरीका माना जाता है और I P C C की रिपोर्ट बताती है कि ये थोड़ा महंगा भी होता है। इसमें आपको एक टन सी ओ टू को कैप्चर करने के लिए तकरीबन तीन सौ पैंतालीस डॉलर की जरूरत होती है। इसके अलावा हमारा अगला मेथड है B E C C S. इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है carbon capture और भंडारण के साथ जैव एनर्जी, यानी कि यहाँ पर carbon capture भी किया जाता है, उसको स्टोर भी किया जाता है और उसके साथ जैव ऊर्जा का भी उत्पादन किया जाता है। क्या होता है इसमें? तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को रोकने के लिए और ऊर्जा का उत्पादन करने के लिए बायोमास का इस्तेमाल होता है। यानी बायोमास यहाँ पर दो तरीके से इस्तेमाल हो रहा है। पहले तो हम वहां पर कार्बन के उत्सर्जन को रोकते हैं उस बायोमास से, और फिर उसी बायोमास का इस्तेमाल हम ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए भी करते हैं। तो इसमें होता क्या है कि इसमें हम बायो एनर्जी उत्पन्न करते हैं, यानी कि इसमें बिजली या फिर उष्मा इसके दहन के माध्यम से बायो एनर्जी उत्पन्न की जाती है और दहन के परिणाम स्वरूप जो भी कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है, जो भी सी ओ टू उत्पन्न होता है, उस सी ओ टू को हम अंडरग्राउंड संग्रहित कर देते हैं। उस सी ओ टू को हम ग्राउंड लेवल पर जाकर कैप्चर कर लेते हैं और उसको वहीं पर एकत्र कर दिया जाता है। ये तीसरा मेथड हुआ। इसके अलावा जो अगला मेथड है उसका नाम है प्रत्यक्ष वायु carbon capture और भंडारण, यानी कि डायरेक्ट हम डायरेक्ट तरीके से D A C C S, इस डायरेक्ट तरीके से हम कार्बन को कैप्चर करते हैं। तो यहाँ पर वायुमंडल से सीधे carbon capture किया जाता है और carbon capture करने के बाद उस कार्बन को जो हमने संग्रहित कार्बन किया है उसको भूमि में या फिर या तो उसको भूमि में ही दबा दिया जाता है या फिर दूसरे एप्लीकेशंस में इस्तेमाल किया जाता है। कई बार आपने ये भी देखा होगा कि कार्बन का इस्तेमाल ईंट बनाने के लिए भी किया जाता है, तो ये भी एक उसका एप्लीकेशन है। अगर ये वो पूरा मेथड किस तरह से काम करता है एक बार अगर उसको देखें तो ये जो है पूरा जो है फिल्ट्रेशन मेथड है। यहाँ पर आपका जो फैंस लगे हुए हैं जो कि वायु को, जो हवा है हमारे आसपास, उसको वायुमंडल से लेते हैं और मशीन में भेजते हैं और इसके बाद जो मशीन है ये मशीन कार्बन को वायु से अलग करती है, उसको कैप्चर करती है और इसके बाद कार्बन जो पूरी जो बचा हुआ जो आउटपुट है वो दो हिस्सों में बट जाता है। जो हमारी स्वच्छ वायु थी वो वापस वायुमंडल में चली जाती है जिसमें सी ओ टू नहीं होता, और जो हमारी सी ओ टू वाला एलिमेंट है उसको हम स्टोर कर लेते हैं, या तो उसको ज़मीन के अंदर दबा दिया जाता है या फिर दूसरे एप्लीकेशंस में उसका इस्तेमाल होता है। जैसे हमने एक एग्जाम्पल की बात की कि ईंट बनाने के लिए भी उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा एक और मेथड बचता है जो कि है महासागरीय क्षारीयता में वृद्धि कर दी जाती है। इससे क्या होता है तो जो जो जंगल है हमारे, उसी तरह से हमारा जो महासागर है वो भी एक बड़े कार्बन सिंक के तौर पर काम करता है। कैसे काम करता है, कैसे काम कर सकता है, उसकी क्षमता में कैसे वृद्धि कर सकते हैं, अगर उसकी बात करें तो समुद्र में जो क्षारीय पदार्थ अगर हम मिला देते हैं, कोई एल्काइन एलिमेंट हम मिला देते हैं, तो इसकी वजह से जो प्राकृतिक सिंक के तौर पर समुद्रों के काम करने की जो क्षमता है वो क्षमता बढ़ जाती है। कैसे बढ़ जाती है? तो अगर आप समुद्र में क्षारीय पदार्थ मिलाते हैं, एल्काइन एलिमेंट मिलाते हैं, तो इसकी वजह से जो अकार्बनिक इनऑर्गेनिक जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कार्बन डाइऑक्साइड आपका बायोकार्बोनेट या फिर कार्बोनेट में परिवर्तित हो जाता है। इसकी इसका मतलब ये हुआ कि वहां पर आपका सी ओ टू डेफिसिट हो गया समुद्रों में। अब जहां पर सी ओ टू डेफिसिट होगा तो वो सी ओ टू कहां से आएगा? वो आएगा वायुमंडल से। तो अब वायुमंडल से ज्यादा से ज्यादा जो सी ओ टू है वो समुद्रों में आएगा और वहां पर स्टोर होता रहेगा। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, हम समुद्रों में जो पहले से सी ओ टू मौजूद है उस सी ओ टू को कार्बोनेट में बदलते हैं, उस सी ओ टू का हम बाइकार्बोनेट में बदलते हैं और इसको बदलने के बाद वहां पर सी ओ टू के लिए स्थान खाली करते हैं और हमारे जो समुद्र है, जो पानी है, वो वो हमारे वायुमंडल से समुद्र एक वो जो वायुमंडल से सी ओ टू एकत्र कर लेता है और फिर उसको अपने आप में स्टोर कर लेता है।
लेकिन इस मेथड का एक नुकसान भी है। नुकसान ये है कि इसकी वजह से हमारा जो संवेदनशील पारिस्थितिकी तंत्र है, जो हमारा एक इकोसिस्टम है, वो इकोसिस्टम प्रभावित हो सकता है। तो ये हमने तमाम मेथड्स की बात की जिन मेथड्स के जरिए हम कार्बन डाइऑक्साइड को हमारे वातावरण से रिमूव कर सकते हैं। अब अंत में आगे की राह पर भी बात कर लेते हैं। तो अगर आगे की राह तो को देखें तो I P C C की जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट ये बताती है कि वर्तमान समय में कई स्तरों पर कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करने की कोशिश की जा रही है, अलग अलग चरणों में अलग अलग देशों द्वारा। लेकिन समस्या ये है कि ये जो काम हो रहा है ये कोई कोऑर्डिनेटेड तरीके से नहीं हो रहा, बहुत समन्वयित तरीके से नहीं हो रहा। तो ऐसे में I P C C की रिपोर्ट ये सुझाव देती है, ये सिफारिश देती है कि कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल को हमें अपनी विकास नीतियों के केंद्र में लाना होगा, यानी कि हमें ऐसी नीतियां बनानी होगी जिन नीतियों के माध्यम से हम आसानी से हमारे वायुमंडल से कार्बन को रिमूव कर सके, कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव किया जा सके। तो ये इंपॉर्टेंट जो सुझाव है वो I P C C की ओर से भारत सरकार को और दुनिया की तमाम सरकारों को दिया गया है कि आप अपनी नीति के केंद्र में कार्बन डाइऑक्साइड के रिमूवल को शामिल करें, तभी हम दुनिया भर में हमने वातावरण को गर्म होने से रोकने के लिए जो प्रतिबद्धताएं जाहिर की हैं उन प्रतिबद्धताओं को पूरा कर सकेंगे, उन लक्ष्यों को पूरा कर सकेंगे जो लक्ष्य हमारे भविष्य को सुरक्षित करेंगे, हमारे भविष्य को सेफ करेंगे। तो ये सरकार के प्रयासों की बात हुई, सरकार को किस तरह का काम करना चाहिए। अब अंत में हम एक प्रश्न की भी बात कर लेते हैं। प्रश्न जो है वो मेंस का है और आप ढाई सौ शब्दों में इसके जवाब को लिख सकते हैं। क्या है हमारा प्रश्न? तो आज का प्रश्न है कि कार्बन डाइऑक्साइड हटाने यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल का क्या अर्थ है और इसकी तमाम विधियों का जिक्र कीजिए। तो सबसे पहले तो आप इस मेथड के बारे में बात करेंगे और फिर इसकी जो विधियां हैं आप उन विधियों का भी जिक्र करेंगे, उनके बारे में भी विस्तार से लिख सकते हैं और अंत में आगे की राह लिखेंगे। तो ये आज का हमारा पूरा टॉपिक हुआ, हमने टॉपिक पर विस्तार से चर्चा की। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। हमारे जो दूसरे प्रोग्राम हैं उनको देखना भी मत भूलिएगा। आप अगर आपको पता नहीं है अभी तक तो हम रोज सुबह साढ़े नौ बजे द हिंदू का जो अखबार है उसका उस पूरे अखबार को एनालाइज करते हैं, उसमें करंट अफेयर के लिहाज से जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन टॉपिक्स पर विस्तार से उनके बैकग्राउंड पर चर्चा करते हैं। तो रोज सुबह साढ़े नौ बजे उस प्रोग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।